नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर। चीन में कोरोना का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। 25 नवंबर को जारी आंकड़ों के मुताबिक चीन में एक बार फिर 24 घंटों में रिकॉर्ड बत्तीस हजार नौ सौ तैंतालीस मामले सामने आए हैं। चीन में लगातार दूसरे दिन कोविड के मामले 30,000 से ज्यादा आए हैं। एक दिन पहले कोरोना के इकतीस हजार चार सौ चौवालीस केस दर्ज किए गए थे, यानी कुल की तुलना में आज एक हजार दो सौ सत्तासी ज्यादा लोग पॉजिटिव हो गए हैं। चीन में लंबे समय से जीरो कोविड पॉलिसी लागू होने के बाद भी कोरोना के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं। चीन में सर्दी बढ़ते ही केसों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। इसके बाद बीजिंग समेत कई शहरों ने कम्युनिटी लॉकडाउन लगा दिया है। तो उधर यूपी में Mirzapur में कटरा कोतवाली थाना क्षेत्र में करोड़ों की जमीन के विवाद में अब परिवार के लोगों ने CM योगी आदित्यनाथ से गुहार लगाई है। परिवार के लोगों का आरोप है कि भूमाफिया उनकी जमीन पर कब्जा करना चाहते हैं, इसीलिए परिवार अब अधिकारियों के कार्यालय में चक्कर काट रहे हैं। बता दें, इस जमीन को लेकर मामला हाईकोर्ट में विचाराधीन है, जिसको लेकर हाईकोर्ट ने जमीन पर यथास्थिति बरकरार रखने के लिए स्टे का आदेश दिया है। परिवार के लोगों का कहना है कि जमीन पर पुश्तैनी कब्जा हम लोगों का रहा है, मगर अब विपक्षियों ने जमीन को किसी भूमाफिया को बेच दिया है, जिसकी वजह से हम सभी परेशान हैं।
सामने पटीदार वालों से ज़मीन का प्रॉब्लम चल रहा है, तो इसका हाई कोर्ट में भी मतलब केस चल रहा है, स्टे ऑर्डर अब मिला है और सामने वाले मतलब वो माफिया वालों को बुला के रख रहे हैं, उनके साथ गन वगैरह लेके आ रहे हैं। हम लोगों को टेंशन है, हम लोगों के साथ बाल बच्चे हैं, हम लोगों को कोई दिक्कत परेशानी हो सकती है। मुख्यमंत्री जी से मैं अपील करती हूँ कि वो कुछ ना कुछ एक्शन जल्दी से जल्दी लें, क्योंकि हम लोग बहुत परेशान हैं।
हमारे परिवार उसको किसी भू माफिया को बेच दिए हैं और उनके द्वारा उस पर अवैध रूप से कब्जा किया जा रहा है, जो न्याय संगत नहीं है। क्योंकि यहाँ के हमें चाह रहे हैं कि उस प्रक्रिया को रोका जाए, क्योंकि जो ज़मीन है वो विवादित है और हाई कोर्ट में वो प्रकरण चल रहा है और पूरे ज़मीन पे ये कोर्ट का स्टे है, तो किसी प्रकार का उस पर उस स्टेटस को रद्दोबदल न किया जाए। लेकिन उसके बाद भी उस पर रद्दोबदल का प्रक्रिया चल रहा है और काम लगा हुआ है। और यहाँ के हमें चाह रहे हैं कि Mirzapur की भोली भाली जनता इस तरह के प्रकरण में न बजे।
मामला ये है कि हमारा पैतृक संपत्ति है, ये पुराना विवाद चल रहा है हाई कोर्ट में, इसका मामला विचाराधीन है। वहाँ से हमें पास, हम लोगों के पास हाई कोर्ट का स्टे आर्डर है, उसके बावजूद भी सामने वाले परिवार के लोग वो जमीन भू माफिया लोग को सेल कर दिए हैं, एग्रीमेंट कर दिए हैं। वो लोग वहाँ पर अपना अवैध रूप से कब्जा कर रहे हैं। सोच रहे हैं कि हम लोग विवाद करें, हम लोग विवाद नहीं करना चाहते, हम खुद परेशान हम लोग व्यक्ति आदमी है। अभी हमारा एक लड़का एक्सपायर कर गया साढ़े चार महीना पहले, अब उसमें हम परेशान है, रोग रोग से पीड़ित है, दवा इलाज चल रहा है हमारा। हम लोग चाह रहे हैं कोई भी चीज़ के विवाद न हो, कानून से वो हो जाए, न्याय मिले। और क्या डीएम के पास गए, डीएम कहीं भी इसका मामला हाई कोर्ट में, हमें हाई कोर्ट से सख्त हुआ है।
तो वहीं यूपी के हरदोई जिले में पीआरडी के अफसर का घूस लेते हुए वीडियो वायरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि पीआरडी जवानों को पॉइंट के हिसाब से ड्यूटी दी जाती है और मालदार पॉइंट यानी कि जहां से आसानी से रिश्वत ली जाती है वहां पर ड्यूटी लगाने के लिए उनसे मोटा पैसा वसूला जाता है। वायरल हो रहा वीडियो पिहानी इलाके के पीआरडी के एक अधिकारी का बताया जा रहा है। पीआरडी जवानों से ड्यूटी के नाम पर दो हजार रुपए लेने के आरोप लगा रहे हैं। वहीं यूपी में गाजियाबाद जिले के ट्रोनिका सिटी थाना क्षेत्र में कुछ बदमाशों ने एक घर पर फायरिंग कर दी। गनीमत रही कि इस गोलीकांड में कोई घायल नहीं हुआ। ये सारे बदमाश दिल्ली के मुस्तफाबाद के बताए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि आपसी रंजिश ने बदमाशों ने गोलीबारी की। मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपियों को हिरासत में ले लिया है और सख्त कार्रवाई का आश्वासन दिया है।
हमारे साथ का गेट खुटखुटाया, हम कहे कौन है, तो छोटू कहा देख जाके मम्मी आया तो करा है क्या, ए कहाँ है कन्हैया निकाल, तो करी नहीं बेटा गांव गया है कन्हैया बीवी बच्चे के लेकर। करे पोलू का फहीम था, दूसरा था, दो लड़का है, तीन जने है उसके साथ।
कौन आया था, कौन था? अच्छी अच्छी।
तो बोला है कि उसको मार दूंगी जान, नहीं तो दो लाख रुपया दे दे और नहीं तो घर के कागज दे दे। तो कली पोलू के कन्हैया के।
किसको मारने के लिए बोल रहा था?
और नहीं तो तेरे बेटा है मेरा।
कन्हैया कौन है आपका? बेटा। क्या कोई दुश्मनी पुरानी रंजिशी कोई आपकी?
नहीं नहीं, सात साल पहले सल्लू से की तो लड़ाई हुआ था, वही सल्लू के चक्कर में जेल गया था।
देश की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए TNP News के साथ और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें और ताजा अपडेट्स के लिए www.tnpnews.in पर जाएं।